प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ई को अ kab padhte hain। E को अ पढ़ने का पहला नियम आप जान चुके हैं। आज इस वीडियो में ई को अ पढ़ने का दूसरा नियम जानेंगे। देखिए, यदि किसी शब्द के अंत में, यदि किसी शब्द के अंत में E L, E N, E N T, E R, यदि किसी शब्द के अंत में E L, E N, E N T, E R साथ में आते हैं तो वहाँ पर ई का उच्चारण अ होता है। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द के अंत में E L, E N, E N T, E R साथ में आते हैं तो वहाँ पर ई का उच्चारण अ होता है। जैसे कि आपके सामने है पोस्टर, तो इसको समझते हैं। पी ओ को हम पो पढ़ेंगे और जो एस था उसे हम स पढ़ेंगे और टी को हम ट पढ़ेंगे और ई का उच्चारण अ होना है जो कि ट में विद्यमान है और आर को हमें र पढ़ना है। देखिए यहाँ पर ई का उच्चारण अ हो रहा है तो इसका उच्चारण होगा पोस्टर। अब इसकी परिभाषा को देखते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द के अंत में E L, E N, E N T, E R साथ में आते हैं तो वहाँ पर ई को अ पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए पोस्टर, यहाँ पर ई का उच्चारण अ हो रहा है। ठीक उसी प्रकार रिवर, रिवर, यहाँ भी ई का उच्चारण अ हो रहा है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.